नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का टार्गिर एडडा इस्टेडी यूटूब चैनल पर दोस्तों आज है 25 मार्च 2022 और हम आपके लिए लेकर आए हैं आज की कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट करिंट अफेर्स जो अगामी किसी भी एकजाम की द्रिष्ट से बेहदी इंपोर्टेंट है तो दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप अभी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन जरूर दबा लें जिससे आगे की अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहें दोस्तों वीडियो के पीडिय फायल आपको टेलीगराम चैनल पर मिल जाएगी जहां आपको डेलीवटी डेलीव रिवीजन भी प्रवाइड किया जाता है दोस्तो टेलिग्राम पर आपको daily quiz के माध्यम से current affairs की test series भी provide की जाती है तो दोस्तो टेलिग्राम चैनल को जुरूर जोइन करें टेलिग्राम चैनल का link आपको description box में मिल जाएगा तो दोस्तो वीडियो को इस्टार्ट करने से पहले हम उस question की तरफ चलेंगे जो आपको कल दिया गया था और उसका answer आपको comment box में बताना था दोस्तो आद भी वीडियो के last में हम आपसे एक question करेंगे जिसका answer आपको comment box में बताना होगा और उस question का answer आपको next वीडियो में बताया जाएगा तो दोस्तो चले देख लेते हैं वो question कौन सा है तो दोस्तों question था हाल ही में 200 जल दिवस 2022 कब मनाय गया है तो दोस्तों इसके 4 option दिया गया था option A 20 March, option B 21 March, option C 22 March और option D 23 March दोस्तों इस question का answer लगभग सभी लोगों ने सही दिया था इस question का सही option है option C 22 March 22 March को ही 200 भर में 200 जल दिवस 2022 मनाय गया तो दोस्तों चलते हैं आज के अपने पहले प्रस्ण की तरफ तो दोस्तों आज का पहला प्रस्ण है किसी network के brand ambassador के रूप में किसे नियूक्त किया गया है दोस्तों इसके लिए option दिया गया है option A विक्रांत मैसी option B मनोज वाचपेई option C नमाजूद्दीन सिद्ध की option D पंकज त्रिपाठी तो दोस्तों इसका सही option है option D पंकज त्रिपाठी पंकज त्रिपाठी को क्रिसी network के brand ambassador के रूप में नियूक्त किया गया है तो दोस्तों चलते हैं आज के अपने अगले question के तरफ मेरी policy मेरे हाथ योजना किस छेत्र से सम्बंदित है तो दोस्तों इसके लिए option दिया गया है option A सिक्षा से option B क्रिसी से option C खाद्य से और option D सडक से तो दोस्तों इसका सही option है option B क्रिसी से मेरी policy मेरे हाथ योजना किस छेत्र से सम्बंदित है तो दोस्तों चलते हैं अगले question के तरफ NBA मानिता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विस्सु विद्याले कौन बना है तो दोस्तों इसके लिए option दिया गया है option A M.J.P.R.U. विस्सु विद्याले option B NBA मानिता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विस्सु विद्याले चंडी गड़ विस्सु विद्याले बना है तो दोस्तों चलते हैं अगले question के तरफ सौभागी योजना के तहत किस राज्ज में सौर आधारित stand-alone सिस्टम के माध्यम से अधिक्तम घरों का विद्योती करण किया गया है तो दोस्तों इसके लिए option दिया गया है option A तमिल नाडू option B राजस्थान option C असम option D बिहार तो दोस्तों इसका सही option है option B राजस्थान सभाग योजनक के तहत राजस्थान में सौर आधारित stand-alone सिस्टम के माध्यम से अधिक्तम घरों का विद्योती करण किया गया है तो दोस्तों बीडियो पसंदारी हो तो बीडियो को एक बाल लाइक सेयर चलूर कर दिजेगा चलते हैं पर next question के दरफ दो हजर बाइस दादर सहाब फाल के अंतराश्ट्री फिल्म एवार्ड में सर्वस्रेष्ट अभिनेत्री का खिताब किसने जीता है तो दोस्तों इसके लिए उप्सन दिया गया है उप्सन A आलिया भट उप्सन B अनुस्का सर्मा उप्सन C माधुरी दिक्षिद और उप्सन D कृती सेनन तो दोस्तों इसका सही उप्सन है उप्सन D कृती सेनन 2022 दादर सहाब फाल के अंतराश्ट्री फिल्म एवार्ड में सर्वस्रेष्ट अभिनेत्री का खिताब कृती सेनन ने जीता है दोस्तों अगला क्वेशन देखते हैं हिमान्चत प्रदेश राज्ज के किस जिले को पहला जय विवित्ता पार्क मिला है तो दोस्तों इसके लिए उप्सन दिया गया है उप्सन A नहान उप्सन B नैनिताल उप्सन C मंडी और उप्सन D इन में से कोई नहीं तो दोस्तों इसका तही उप्सन है उप्सन C मंडी हिमान्चत प्रदेश राज्ज के मंडी जिले को पहला जय विवित्ता पार्क मिला है तो दोस्तों अगला क्वेशन देखते है भारत ने किस देश के साथ पूर्वी ब्रिज 6-Y-U नामक अभ्यास सुरू किया है दोस्तों इसके लिए उप्सन दिया गया है उप्सन A पाकिस्तान उप्सन B छीन उप्सन C ओमान और उप्सन D जापान तो दोस्तों इसका सही उप्सन है उप्सन C ओमान भारत ने उमान देश के साथ पूर्वी ब्रिज 6 वायू नामक अभ्यास शुरू किया है तो दोस्तो अगला कुछन देखते हैं भारतिय रेलवे किस राज्य में देश का पहला केबल रेल ब्रिज अस्थापित करेगा दोस्तो इसके लिए उप्सन दिया गया है उप्सन A, Odisha, उप्सन B, Punjab, उप्सन C, जम्बु कास्मीर और उप्सन D इन में से कोई नहीं तो दोस्तो इसका सही उप्सन है उप्सन C, जम्बु कास्मीर भारतिय रेलवे जम्बु कास्मीर राज्य में देश का पहला केबल रेल ब्रिज अस्थापित करेगा तो दोस्तो अगला क्वशन देखते हैं कि अध्यक्षता में जम्बु कास्मीर परिसीमन पैनल को दो महिने का विस्तार दिया गया है तो दोस्तो अगला क्वशन देखते हैं अड़तलिसा हमां खुजराहु निरित्य बहुत सव किस राज्य में सुरू हुआ है तो दोस्तो इसके लिए ओप्सन दिया गया है ओप्सन ए ओडिसा ओप्सन बी मध्य प्रदेश ओप्सन सी पंजाब और ओप्सन डी इनमें से कोई नहीं तो दोस्तो इसका सही ओप्सन है ओप्सन बी मध्य प्रदेश अधिलसा हुआ खुजराहो निरत्य मोहत्सव मध्यप्रदेश राज्य में सुरू हुआ है तो दोस्तो चलते हैं के लिए क्वेशन के दरफ हाल ही में विश्व वाई गुडवत्ता रिपोर्ट 2022 में कौन सा देश सबसे ज्यादा प्रदूसित देश रहा है तो दोस्तो इसके लिए ऑप्सन दिया गया है विश्व वाई गुडवत्ता रिपोर्ट 2022 में बांगला देश सबसे ज्यादा प्रदूसित देश रहा है तो दोस्तो अगला क्वेशन देखते हैं हाल ही में Fitch Ratings ने भारत के FY23 के विकास के अनुमान को 10.3% से गटा कर कितना कर दिया है तो दोस्तो इसके लिए ओप्सन दिया गया है ओप्सन A 7.3% ओप्सन B 8.3% ओप्सन C 8.5% और ओप्सन D 10.3% तो दोस्तो इसका सही ओप्सन है ओप्सन C 8.5% हाल ही में Fitch Ratings ने भारत के विकास अनुमान को 10.3% से गटा कर 8.5% कर दिया है तो दोस्तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेशन के दरफ हाल ही में बिहार अस्थापना दिवस 2022 कब मनाए गया है तो दोस्तो इसके लिए ओप्सन दिया गया है ओप्सन A 22 मार्च, ओप्सन B 23 मार्च, ओप्सन C 24 मार्च और ओप्सन D 20 मार्च तो दोस्तो इसका सही ओप्सन है ओप्सन A 22 मार्च 2022 हाल ही में बिहार अस्थापना दिवस 2022 22 मार्च 2022 के दिन मनाए गया अगला कोशन देखते हैं हाल ही में 26 रोग दिवस 2022 कब मनाए गया है दोस्तो इसके लिए ओप्सन दिया गया है ओप्सन A 22 मार्च 2022 ओप्सन B 23 मार्च 2022 ओप्सन C 24 मार्च 2022 और ओप्सन D 20 मार्च 2022 तो दोस्तो इसका सही ओप्सन है ओप्सन C 24 मार्च 2022 24 मार्च 2022 के दिन ही 26 रोग दिवस मनाए गया अगला कोशन देखते हैं हाली ही में सत्य के अधिकार और पिर्टो की गरिमा के लिए अंतर राष्ट्री दिवस 2022 कब मनाये गया है तो दोस्तो इसके लिए ओप्सन दिया गया है 22 मार्च, ओप्सन B 23 मार्च, ओप्सन C 24 मार्च और ओप्सन D 20 मार्च तो दोस्तो इसका सही option है option C 24 March 2022 हाली ही में 24 March के दिन सत्त के अधिकार और पिड़तों के गरिमा के लिए अंतराश्ट्री दिवस मनाया गया है तो दोस्तो अगला question आपके लिए होगा जिसका answer आपको comment box में बताना होगा और दोस्तो इस question का answer आपको next वीडियो में बताए जाएगा तो दोस्तो देख लेते हैं वो question कौन सा है तो दोस्तो वो question है हाली ही में Indian Super League 2022 किसने जीता है तो दोस्तो इसके लिए option दिया गया है option A Mumbai Indians option B हैदराबाद FC option C चैन्नाई Super King और option D Royal Challenger Bangalore तो दोस्तो इन चारो option में से कौन सा option सही है आपको comment box में बताना है दोस्तो इस question का answer आपको next वीडियो में बताए जाएगा तो दोस्तो ये रहे आज के कुछ most important current affairs daily sitra के most important current affairs के लिए आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं दोस्तो बीडियो पतना ही हो तो बीडियो वो एक बाल लाइक करके अपने सभी study group में share जरूर कर दीजेगा दोस्तो टेलिग्राम के साथ साथ अब आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ फेस्बुक पर भी फेस्बुक पर जाकर search करें target add study और हमारे साथ चरूर जुड़ जाएं तो दोस्तो कल फिर मिलते हैं कुछ most important current affairs के साथ तब तक के लिए जैहिन